झारखंड कांग्रेस ने अपने पार्टी को और भी झारखंड में मजबूत करने को लेकर 100 दिन का रोड मैप तैयार किया है। हमारे साथ झारखण्ड कांग्रेस प्रभारी अविनाश पाण्डेय जी मौजूद हैं। रोड मैप में क्या एजेंडा है, ये 100 दिन का जो रोड मैप तैयार हुआ है?
देखिए, झारखंड प्रदेश में, में एक तीन दिन का चिंतन शिविर हुआ था, जिसके माध्यम से ये पार्श्वनाथ तीर्थ स्थल पर हुआ था। और इसमें जो सार निकल के आया, उस सार को, उस दिशा निर्देश को पार्टी के निचले स्तर पर जितने भी हमारे इकाइयां हैं उनके सभी पदाधिकारियों तक पहुंचाने का एक संवाद कार्यक्रम हमने रखा हुआ है। और पांच प्रमंडलीय प्रतिनिधि सम्मेलन होने जा रहे हैं। इन प्रमंडलीय सम्मेलनों में विशेष रूप से पार्टी के अंदर 2024 के चुनाव को मद्देनजर रखते हुए संगठन को पूरा करना, एक मजबूती लाना और साथ ही साथ इन सब को पूरा करने के लिए हाल ही में 31 मार्च तक का जो एक सदस्यता अभियान शुरू है उसको ज़्यादा से ज़्यादा सफल बनाना। साथ ही एक गठबंधन सरकार के चलते हुए कैसे हम बेहतर समन्वय बना सकते हैं, आगे 100 दिन के हमारे कार्यक्रम क्या होंगे, क्योंकि जो फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके कार्यक्रम अलग होंगे, जो डिपार्टमेंट सेल हैं उनके उनके कार्यक्रम अलग होंगे और इन सब का समन्वय करते हुए जो हमारी पेरेंट बॉडी है जिला कांग्रेस कमेटी और ब्लॉक कांग्रेस कमेटी, वो इन कार्यक्रमों में पूरा करने में किस प्रकार से सहयोग, मदद और अपना समन्वय स्थापित करेगी। इन सभी उद्देश्यों को लेकर ये पांच प्रमंडलीय क्षेत्रीय प्रतिनिधि सम्मेलन है और इसमें मुझे विश्वास है कि एक संवाद जो कि संगठन और सत्ता के बीच में स्थापित हो सके उस पर चर्चा करनी है। प्रदेश कांग्रेस कमेटी और जिला कांग्रेस कमेटी का कैसे बेहतर संवाद हो वो स्थापित करना है और साथ ही साथ उसके नीचे हमारे जितने भी ब्लॉक और बूथ स्तर पर ये संवाद कैसे हो ताकि हर स्तर पर संगठन को मजबूती मिले, किसी प्रकार के जो कार्यक्रम हों वो सफल हों और 2024 के लक्ष्य के लिए हम सब हर दिन और मजबूत होते जाएं।
आपने जिक्र किया कि सर संगठन और सरकार के बीच जो है सुसंवाद मतलब बेहतर हो सके, इस पर भी चर्चाएं होगी। दूसरा सवाल हमारा इसी पे था कि लगातार आप लोग सरकार में हेमंत सोरेन के साथ सरकार चले, लेकिन अपनी ही बात बताने को लेकर या मनवाने को लेकर आप लोगों को धरना का नौबत आ जाता है, चाहे वो स्थानीय नीति की बात हो या आरक्षण की बात हो, ये क्यों हो रहा है?
देखिए, स्वाभाविक है कि अगर कोई नीतियां गलत हो रही हैं तो धरना या प्रदर्शन केंद्र सरकार की जितनी भी गलत नीतियां हैं उनके खिलाफ करना तो स्वाभाविक है, क्योंकि आज अपने बहुमत के मद में केंद्र सरकार एक तानाशाही रूप से कार्य कर रही है।
और जो भी ऐसे कानून या जो भी ऐसी योजनाएँ या दिशा निर्देश जो जनता के हित में है या झारखंड के हित के विरोध में है, स्वाभाविक है कांग्रेस संगठन उसका विरोध करेगी और धरना प्रदर्शन करेगी।
झारखंड कांग्रेस में जब आप प्रभारी नहीं थे तो उस समय उससे पहले से लगातार ये चर्चाएँ चल रही थी और लगातार नेताओं का शिकायत रहता था कि जो पुराने लोग हैं, जो कांग्रेस के पुराने लोग हैं, उनको तवज्जो नहीं दिया जा रहा है और मेन स्ट्रीम में नहीं दिया जा रहा है। तो आपके आने के बाद लगातार इस चीज़ की चर्चाएँ होने लगी कि अब बहुत सारी चीज़ों में डैमेज कंट्रोल हो जाएगा, तो कितना हो पाया है डैमेज कंट्रोल?
देखिए, संगठन पार्टी सबकी है, हर एक ने अपना जीवन, अपना परिवार का सुख, अपना युवा, अपना धंधा, व्यवसाय सब इसमें दिया हुआ है। एक चीज़ के लिए मैं आश्वस्त करना चाहूँगा कि पार्टी के अंदर में कोई बड़ा और छोटा नहीं है, लेकिन पार्टी में जो जितना वरिष्ठ है उसे यथा योग्य सम्मान और साथ ही साथ जिम्मेदारी दी जाएगी। ये अलग बात है कि अगर कोई वो जिम्मेदारी को निर्वाह करने में असफल होता है या कमज़ोर पड़ता है तो वहाँ पर दूसरे व्यक्ति को जिम्मेदारी दी जाएगी, लेकिन संगठन संगठित करने के लिए है और मुझे विश्वास है कि सभी के सहयोग से हम एक मजबूत संगठन स्थापित करेंगे।
एक चर्चा और जोरों शोरों से चल रही है कि आप जब झारखंड जा रहे हैं तो मंत्रियों को लेकर भी फीडबैक लेंगे कि क्या उनका कार्यकाल है, जो कामकाज के लिए वो रखे गए हैं वो बेहतर से कर पा रहे हैं नहीं। तो अब चर्चा ये भी जोरों पर है कि मंत्री का भी फेरबदल हो सकता है, कितनी सच्चाई है?
देखिए, ये सतत चलने वाली प्रक्रिया है। आज जो भी कार्यरत जिनको जिम्मेदारी दी है, निश्चित रूप से उनके कार्यों का मूल्यांकन होना आवश्यक है, जो कि एक सिस्टम के तहत नेतृत्व हमेशा करता है। आज ऐसी कोई स्थिति नहीं है, लेकिन अगर कोई परफॉर्म नहीं करता है तो निश्चित रूप से वहाँ पर किसी और को जिम्मेदारी दी जाएगी।
एक आखिरी सवाल है, झारखंड कांग्रेस झारखंड विधानसभा में बजट पेश किया गया और विपक्ष इसको लेकर सीधे आड़े हाथों ली हुई है सरकार को, कह रही है कि एक घिसी पिटी बजट जो है हर बार पेश कर दिया जाता है, जो अहम मुद्दा है झारखंड का उस पर ध्यान ही नहीं दिया जाता है।
देखिए, विपक्ष आज झारखंड में एक बहुत ही कमज़ोर स्थिति में है। उनके पास कहने के लिए कोई मुद्दे ही नहीं है और न ही उनके पास में ये सोच है। जो 18 साल जिस पार्टी ने झारखंड बनने के बाद में राज्य किया और आज जो पूरे प्रदेश की जो हाल बना रखा है, तो ये अपने आप में दर्शाता है कि ना दूरदर्शिता है, ना सोच है और ना उनमें नेतृत्व है। तो उनकी उस बात के प्रति मैं कोई कमेंट करना नहीं चाहूँगा, लेकिन एक गठबंधन की सरकार बहुत ही जिम्मेदारी के साथ में वहाँ के हमारे आदिवासी, युवा, महिला और हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए कार्य कर रही है। आने वाले समय में एक गतिशील राज्य, एक प्रगतिशील राज्य के रूप में जो उभर रहा है, मुझे विश्वास है कि झारखंड अपना एक अलग स्थान एक विकसित राज्यों में बनाएगा।
यूक्रेन में 180 से अधिक बच्चे झारखंड के फंसे हुए हैं, क्या झारखंड सरकार क्या सोच रही है उसको लेकर?
झारखंड सरकार ने बहुत स्पष्ट रूप से अपने तरफ से जो भी, क्योंकि ये अंतर्राष्ट्रीय विषय हो, होता है, तो उसमें लेकिन केंद्र सरकार को और साथ ही साथ कंट्रोल रूम के माध्यम से जो भी सूचनाएं उनको मिल रही हैं झारखंड के नागरिक या छात्रों के बारे में। केंद्र सरकार के साथ में वो समन्वय स्थापित किए हुए हैं और मुझे विश्वास है कि जो भी मदद लगेगी इस आपदा की घड़ी में राज्य झारखंड के किसी भी परिवार के लिए, तो गठबंधन सरकार पूर्ण रूप से उनके साथ खड़ी है।
तो आपने सुना जो एक कयासों का बाजार गर्म है कि मंत्रियों को बदला जा सकता है, उसको लेकर साफ शब्दों में कहा कि अभी परफॉर्मेंस बिल्कुल ठीक है, अगर नहीं होता है तो जरूर यह सतत होता आ रहा है तो ये होगा। और साथ ही विपक्ष को लेकर सीधे तौर पर कहा कि वो पूरी तरीके से कमजोर हो चुके हैं, कोई एजेंडा और मुद्दा नहीं उनके पास है, इसीलिए वो इस तरीके की बात करते हैं। दिल्ली से News Wing के लिए अमित चौधरी की रिपोर्ट।